नमस्कार दोस्तों, 15 जून 2022 के daily The Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। वैसे तो देखिए सात आर्टिकल्स हैं, मैं यहाँ आपके साथ पांच आर्टिकल्स डिस्कस करने वाला हूँ। कौन कौन से आर्टिकल्स? तो एक है डिक्टेट्स फॉर Doctors, मैं बोलूँगा ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, जॉर्ज थॉमस जी ने लिखा है। रिसेंटली ही नेशनल मेडिकल कमीशन ने जो ड्राफ्ट रेगुलेशन इशू किए हैं प्रोफेशनल कंडक्ट ऑफ Doctors के लिए, इस रिस्पेक्ट में आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस आर्टिकल को मैं देखूंगा। पिनराई विजयन की सरकार के अगेंस्ट जो करप्शन चार्जेस लगाए जा रहे हैं, इसके बारे में बात की जाएगी। ये जो ईस्टर्न डॉनबास रीजन में ऑलमोस्ट Russia जीत रहा है और यूक्रेन हार रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। रीट इन्फ्लेशन के रिस्पेक्ट में आर्टिकल है, इसको देखूंगा। इंडिया के अंदर जो माल न्यूट्रिशन एक बड़ी प्रॉब्लम उभर के आ रही है, इसे बात करेंगे। दो और आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है, एक तो sea factors in Russia Ukraine war और way to end child marriage. ये दो मैं यहाँ डिस्कस नहीं कर पाऊंगा, ऑब्वियसली बात है। डिटेल में देखिए सात एडिटोरियल आर्टिकल्स डिस्कस करना एक video में पॉसिबल नहीं है। video एक डेढ़ घंटे की होती है, उतना समय भी नहीं और video बोरिंग भी हो जाती है। इसलिए पांच आर्टिकल्स क्रक्स और मैं कहूँगा जो सबसे ज़्यादा रेलिवेंट है आज के कंटेक्स्ट में, इनको मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीज़ों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। हो सके दोस्तों तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के और ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। चलिए पहला article, malnutrition in India is a worry in modern scenario. अगर अब तक लाइक का बटन नहीं दबाया हो तो जरूर दबा के जाइएगा, लाइक का बटन दबाने में आपको कुछ भी नहीं जा रहा है, video का एंगेजमेंट बढ़ता है। क्या लिखा है? Country's response to its burden of malnutrition and growing anemia has to be practical and innovative. देखिए न्यूट्रिशन बहुत ज़रूरी है आज की और फ्यूचर की जनरेशन के लिए, हम सबको पता है। इंडिया का जो सबसे बड़ा ट्रेजर है वो है उसके लोग, खासकर बच्चे और औरतें। लेकिन हमारी आज़ादी के 75 सालों के बाद भी ये दो तबकों की न्यूट्रिशनल नीड्स कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। आज की डेट में अगर आप देखो तो एक चाइल्ड का न्यूट्रिशनल स्टेटस बहुत हद तक माँ पे डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा माँ की बॉडी स्ट्रांग होगी उतना ही बच्चे की बॉडी स्ट्रांग होगी। और अगर एक प्रेग्नेंट वुमेन का न्यूट्रिशनल स्टेटस कॉम्प्रोमाइज्ड है तो बच्चे का न्यूट्रिशनल स्टेटस भी यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज होगा। और सबसे खास बात यह कि जो अंडर नोरिश चिल्ड्रन है वो जल्दी ही डिजीज़ को प्रोन होंगे, बड़े होके स्टडीज़ अच्छी नहीं कर पाएंगे, दिमाग का डेवलपमेंट अच्छा नहीं होगा तो जॉब अच्छी नहीं मिलेगी, बहुत सारे फैसेट्स यहाँ पे निकल के आ जाते हैं। ठीक है भाई, तो आगे आने वाले समय में माल न्यूट्रिशन को टैकल करना खासकर चाइल्ड और वुमेन में ये बहुत ज़रूरी है। पिछले डिकेड में हमने कुछ प्रोग्रेस तो की है, लेकिन इस प्रोग्रेस को आप मॉडेस्ट बोल सकते हो, अच्छा नहीं बोल सकते हो। हमारे देश में पॉवर्टी कम हो रही है, फूड प्रोडक्शन बढ़ रहा है, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स बहुत सारे चलाए जा रहे हैं, बट उसके बावजूद भी माल न्यूट्रिशन को हम इफेक्टिवली टैकल नहीं कर पा रहे हैं। This is a big challenge for India. और ये हमें कैसा पता चलता है? ये पता चलता है national family health survey. National family health survey में न्यूट्रिशनल इंडिकेटर्स को देखा जाए तो कुछ जगहों पे डेफिनेटली प्रोग्रेस है, बट कुछ जगहों पे डिप्रेशन भी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बात करो स्टंटिंग, वेस्टिंग और एनीमिया की, स्टंटिंग वेट्स की बात की जाए, स्टंटिंग क्या होती है कि भाई आपकी एज के हिसाब से आपकी हाइट नहीं बढ़ रही।
तो एक पर्टिकुलर एज पे एक मिनिमम हाइट होना ज़रूरी है। तो एज के हिसाब से अगर हाइट नहीं बढ़ी, इसको आप बोलोगे स्टंटिंग। एनएफएचएस 4 यानी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 में 38.4% स्टंटिंग लेवल था और एनएफएचएस 5 में ये 35.5% आ चुका है। ओके, और अगर आप देखो तो लगभग 13 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ऐसे हैं जहां पे एनएफएचएस 4 के रिस्पेक्ट में स्टंटेड नंबर ऑफ चिल्ड्रन जो है वो बढ़ गए हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल और केरला जैसे कुछ एडवांस्ड स्टेट जहां पे अच्छी खासी इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, वहां पे भी जो प्रोपोर्शन है स्टंटिंग का वो बढ़ रहा है। मतलब ओवरऑल बच्चों अपनी एज के साथ उनकी हाइट नहीं बढ़ रही, और इसकी एक बड़ी वजह है malnutrition. Malnutrition is the most visible and life threatening form of malnutrition. Basically यहां पे आप बात करेंगे वेस्टिंग की। स्टंटिंग की हमने थोड़ी बहुत बात की, वेस्टिंग की बात करेंगे। वेस्टिंग क्या होती है कि आपके हाइट के हिसाब से आपका वजन नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल होता है ना कि भाई पाँच फुट ग्यारह इंच हाइट है तो कम से कम अस्सी पचासी किलो वजन होना चाहिए। मेन का वुमेन का एक अलग एक पूरा चार्ट सा होता है। कभी आप जिम वगैरह गए हो तो वहाँ पे चार्ट देते हैं कि हाँ भाई इतना बॉडी मास इंडेक्स, इतने हाइट पे इतना वजन, ये सब चीज़ें। तो बेसिकली अगर एज के हिसाब से हाइट नहीं बढ़ी तो स्टंटिंग, और हाइट के हिसाब से वजन नहीं बढ़ा तो वेस्टिंग। तो स्टंटिंग वेस्टिंग तो बढ़ी रही है। उसके साथ साथ अगर आप देखो वेस्टिंग के लिए क्या बोला जा रहा है, या तो वेस्टिंग बढ़ी है या उतना ही है, मतलब इंप्रूवमेंट हमें देखने को नहीं मिला है, वेस्टिंग घटी नहीं है, लोगों का वजन बढ़ नहीं रहा हाइट के हिसाब से। फिर बात करें कि भाई प्रेवलेंस ऑफ एनीमिया, एनीमिया की प्रेवलेंस इंडिया में बहुत ज़्यादा है पूरी दुनिया में। एनीमिया मतलब आयरन की कमी कह लीजिए, उसके चलते रेड ब्लड सेल्स के नंबर में कम हो जाती है और हीमोग्लोबिन का जो नंबर निकल के आता है ब्लड टेस्ट रिपोर्ट में वो कम निकल के आता है। तो अगर नॉर्मल से कम है आपका हीमोग्लोबिन का नंबर, रेड ब्लड सेल्स कम है, आयरन की कमी है, तो उसको बोला जाता है एनीमिक। एनीमिया से आप सफर कर रहे हो। अब अगर इंडिया में देखा जाए तो 57% वुमेन एनीमिया से सफर कर रही हैं, ऐसा N F H S five survey का बोलना है। ये वुमेन 15 से 49 ईयर्स की हैं और लगभग 67% बच्चे जो कि 6 महीने से लेके 59 मंथ्स, मतलब कह लीजिए कि आधे साल से लेके आप कह लो 5 साल की उम्र के हैं, वो एनीमिया से सफर कर रहे हैं। तो 67% बच्चे 6 मंथ से 59 मंथ्स, मतलब आधे साल से लेके 60 साल 5 साल तक के, ये एनीमिया से सफर कर रहे हैं। 57% वुमेन जो कि 15 से उनचास साल की हैं, वो एनीमिया से सफर कर रही हैं। इनफैक्ट ऑथर आसाम के, ये मैं बता दूं कांग्रेस के एमपी हैं, लेकिन इन्होंने ओवरऑल कुछ क्रेडिबल इंडिकेटर्स दिए हैं, सरकार की सीधी सीधी बुराई करते नजर नहीं आ रहे, इसलिए मैं इनके आर्टिकल को डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ, अच्छे स्टैटिस्टिक्स हैं इनके। तो उनका बोलना है कि असम इनका लो परफॉर्मिंग स्टेट है, वहाँ पे एनीमिक केसेस बहुत हैं, 66.4% वुमेन एनीमिक हैं, 68.4% बच्चे एनीमिक हैं।
तो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि इन प्रॉब्लम्स को इंट्रोस्पेक्ट किया जाए, एनालाइज किया जाए, इनके सॉल्यूशंस ढूंढे जाएं, क्योंकि एनीमिया के बहुत कंसिक्वेंसेज हैं ह्यूमन हेल्थ और डेवलपमेंट में। ये इंडिविजुअल्स की वर्क कैपेसिटी को कॉम्प्रोमाइज़ करता है, हमारी इकोनॉमी को अफेक्ट करता है, नेशनल ग्रोथ को रोकता है। डेवलपिंग कंट्रीज हर साल चार दशमलव जीरो पाँच परसेंट जी डी पी का नुकसान झेलती है एनीमिया की वजह से। इंडिया को सालाना एक दशमलव एक आठ परसेंट जी डी पी का नुकसान होता है एनीमिया की वजह से। तो यहाँ पे वुमेन और चाइल्ड के हेल्थ और न्यूट्रिशन इंडिकेटर में हमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। लेकिन थोड़ी सरकार की बुराई यहाँ पे ये की जा रही है कि सरकार यहाँ पे एलोकेशन कम कर रही है। सक्षम आंगनवाड़ी और prime minister overarching scheme for holistic nutrition, जिसको पोषण भी बोलते हो, तो सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 प्रोग्राम में एलोकेशन पिछले साल के कंपैरिजन में कम किया गया है। 2021-22 में एलोकेशन था 20,105 करोड़ और अब 2022 में है बीस हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़। बहुत ही कम एलोकेशन बढ़ा है। और उसके साथ साथ 2021-22 में जो भी एलोकेशन हुआ था वो पूरा खर्च नहीं किया गया। लगभग 32% फंड जो कि पोषण अभियान के लिए रिलीज किए गए थे, इनको खर्च ही नहीं किया गया। तो ओवरऑल इस स्कीम में अगर आप पैसा खत्म नहीं कर रहे हो और न्यूट्रिशनल इंडिकेटर्स की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, तो लॉन्ग टर्म में जो हेल्थ इंडिकेटर्स हैं वो बहुत ज़्यादा बिगड़ सकते हैं। इसके साथ साथ ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो पार्लियामेंटेरियंस हैं इनको मॉनिटरिंग करनी चाहिए, अवेयरनेस रखनी चाहिए लोगों के बीच में, खासकर जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं, एल्डरली, प्रेग्नेंट वुमेन, इनकी स्पेशल नीड्स का ध्यान रखा जा सके, इनके न्यूट्रिशन का ध्यान रखा जा सके। ये ग्राउंड लेवल पे जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं इनको अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये इंश्योर करना चाहिए। अब वो इंश्योर करते हैं नहीं करते हैं, देखिए अलग-अलग चीज़ों पे डिपेंड करता है, एक पार्लियामेंटेरियन पे डिपेंड करता है। जैसे ये गोगोई साहब ये आर्टिकल लिख रहे हैं, अब इनके आर्टिकल से पता चल रहा है कि इनकी नॉलेज कितनी वाइड है, पढ़े लिखे इंसान। अब हर पार्लियामेंटेरियन इतना पढ़ा लिखा नहीं होगा, तो ग्राउंड लेवल पे इन सब चीज़ों को सोचना समझना अपने आप में एक बड़ी चीज़ है। ओके, इसलिए हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव अवेयर होने चाहिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी एक यंग पॉपुलेशन है, तो ये हमारा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। कॉम्पिटिटिव एडवांटेज तब तक है जब तक न्यूट्रिशनल और हेल्थ फाउंडेशंस अच्छी हैं। अगर वो हिली हुई हैं तो चीज़ें लॉन्ग टर्म में गड़बड़ा जाएंगी। ऐसा यहाँ पे गौरव गोगोई साहब का बोलना। अच्छा आर्टिकल था जो मैंने आपके साथ ये यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अगले आर्टिकल पे चलते हैं, dictates for doctors. The draft regulation for professional conduct of doctors requires extensive reworking. मैं बोलूंगा आज का सबसे बेहतरीन आर्टिकल ये है। नेशनल मेडिकल काउंसिल ने, कमीशन ने एक ड्राफ्ट ऑफ रेगुलेशंस निकालने हैं जो कि प्रैक्टिसिंग Doctors को फॉलो करने हैं। तो प्रैक्टिसिंग Doctors के ऊपर ये ड्राफ्ट रेगुलेशंस लागू होंगे और ओवरऑल अभी इनको पब्लिक में रिलीज किया गया है। तो कमेंट्स देने हैं आपको 22 जून तक इन पर्टिकुलर रेगुलेशंस के ऊपर। अब अगर इन रेगुलेशंस के चैप्टर टू टू सिक्स में जाओगे तो यहाँ पे प्रोफेशनल कंडक्ट ऑफ Doctors की बात की गई, duties of registered medical practitioners की बात की गई, क्या ड्यूटी होनी चाहिए इनकी पेशेंट की तरफ, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए डॉक्टर की एक दूसरे की तरफ, Doctors की responsibility towards public and allied health professionals ये क्या होनी चाहिए, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट क्या होगा, इन सब चीज़ों के बारे में ओवरऑल बहुत से गाइडलाइंस यहाँ पे लिखे हुए हैं। अब इन गाइडलाइंस को अगर आप कंपेयर करो तो बहुत हद तक जो पहले मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया था, जिसको हटा के नेशनल मेडिकल कमीशन बनाया गया, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के रेगुलेशंस के जैसे ही लग रही हैं ये गाइडलाइंस, लेकिन यहाँ पे कुछ कैच हैं, कुछ इश्यूज हैं। उन इश्यूज को ऑथर पॉइंट आउट कर रहा है। पहला इशू तो ये है कि हर मेडिकल प्रैक्टिशनर को अपने पेशेंट रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना पड़ेगा तीन साल तक के लिए। मतलब आपने किसी पर्टिकुलर पेशेंट का कंसल्टेशन किया तो आपके पास उस कंसल्टेशन का रिकॉर्ड होना चाहिए पिछले तीन सालों का। अब ये थोड़ा टेढ़ा काम है, क्योंकि बहुत सारे जनरल प्रैक्टिशनर्स जो कि कम कंसल्टेशन फीस लेके लोगों को देखते हैं, वो अपनी सस्टेनेबिलिटी के लिए ज़्यादा नंबर ऑफ पेशेंट्स को देखते हैं। एक तो होता है कि भाई एक डॉक्टर है, उसकी जो कंसल्टेशन फीस है वो दो हज़ार रुपये है, उसने दस लोगों का कंसल्टेशन किया, बीस हज़ार रुपये बन गए, चलो भाई आज का हो गया। प्लस वो दस हज़ार, दस लोगों का कंसल्टेशन करेगा, उनको दवाई लिखेगा, तो उसके रेफरेंस से दवाई के स्टोर पे वो लोग दवाइयाँ खरीदेंगे तो उसके पास कमीशन जाएगा, कोई ब्लड टेस्ट रिकमेंड करेगा तो उसके पास कमीशन जाएगा। तो इस प्रकार से कमीशन भी कमाते हैं डॉक्टर। तो डॉक्टर की ठीक ठाक कमाई हो जाती है। लेकिन मान लो कोई एक ऐसा डॉक्टर है जो सिर्फ तीन सौ या मान लीजिए पाँच सौ रुपये अपनी प्रैक्टिस मतलब कंसल्टेशन फीस ले रहा है, तो अब तीन सौ पाँच सौ वैसे कोई बहुत कम नहीं होती, ज़्यादा ही होती है दोस्तों, लेकिन फिर भी चलो ठीक है, मैं एक कंपैरिजन में आपको बता रहा हूँ। तो अगर इतनी अपनी कंसल्टेशन फीस ले रहा है तो अगर वो ज़्यादा नंबर ऑफ कह लो पेशेंट्स को देखेगा तो वो जाके अपना डेली का कमाई का कोटा पूरा कर पाएगा। देखिए डॉक्टर की पढ़ाई काफ़ी टफ होती है, सबने प्राइवेट कॉलेज से मतलब सरकारी से करी नहीं है पढ़ाई, सबको एम्स में एडमिशन मिलता नहीं, बहुत सारे लोग लाखों करोड़ों रुपए लगा के डॉक्टर की पढ़ाई करते हैं, तो बाद में अपने पैसे वसूलना बहुत ज़रूरी होता है। मेरे पहचान में ही एक डॉक्टर हैं, उनका बोलना था कि भाई पचासी लाख रुपए लग गए पढ़ाई में, अब सात साल की पढ़ाई में पचासी लाख रुपए खत्म हो चुके हैं, रहना खाना पीना वो सब अलग, एक करोड़ से ज़्यादा रुपया इंसान का लग चुका है। तो अब कहीं ना कहीं उसको पहले तो ये पैसा चुकाना है, वो लोन में डूबा हुआ है, तो उसको कहीं ना कहीं अपनी कमाई भी देखनी पड़ेगी। तो अब ऐसे कंटेक्स्ट में जो जनरल प्रैक्टिशनर्स हैं जो कि कम कंसल्टेशन फीस लेते हैं और ज़्यादा नंबर ऑफ वो लो मतलब पेशेंट्स को देखते हैं, तो ज़्यादा नंबर ऑफ पेशेंट्स को देखने वाले डॉक्टर अपने पेशेंट का रिकॉर्ड नहीं रख सकते पिछले तीन साल का। इसलिए पिछले तीन साल का रिकॉर्ड रखने वाला ये जो काम है ये गड़बड़ है, ये कॉस्ट को बढ़ा देगा, इसको हटा लेना चाहिए, इस रेगुलेशन को यहाँ पे हटा लेना चाहिए। एक तो ये बोल रहा है ऑथर। दूसरा ये बोल रहा है कि जब भी स्टेरिलिटी का ऑपरेशन होता है, नसबंदी, नसबंदी मतलब अगर हस्बैंड मान लो अपनी नसबंदी कराना चाहता है एक मेल, मतलब वो बच्चे पैदा नहीं कर सकता, नॉर्मली उसकी लाइफ चलती रहेगी लेकिन बच्चे पैदा नहीं होंगे उसके। तो अब ऐसी नसबंदी में केवल एक इंडिविजुअल नहीं, दो इंडिविजुअल्स की कॉन्करेंस चाहिए, मतलब हस्बैंड वाइफ, तो चाहे हस्बैंड नसबंदी करा रहा हो चाहे वाइफ नसबंदी करा रही हो, कोई भी नसबंदी करा रहा हो, कॉन्करेंस दोनों की लगेगी, हस्बैंड वाइफ दोनों की। अब इसमें एक कैच है। पहली बात तो अगर कोई इंडिविजुअल सिंगल है, वो शादीशुदा नहीं है, तो ऐसे केसेस में वाइफ या हस्बैंड है नहीं। दूसरे केस में मान लो वो शादीशुदा भी है तो उस केस में इंडिविजुअल ऑटोनॉमी हर्ट होती है। एक इंसान अपनी मर्जी से नसबंदी कराता है, अब अगर उस नसबंदी में अपने पार्टनर की भी कंकरेंस चाहिए तो उसकी इंडिविजुअल ऑटोनॉमी वायलेट होती है। तो इसके अगेंस्ट ऑथर यहाँ पे बात कर रहा है। फिर देखिए कुछ अच्छी गाइडलाइंस भी यहाँ पे आई हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो गाइडलाइन नंबर थ्री है उसमें नेशनल मेडिकल कमीशन ने चरक शपथ को ड्रॉप कर दिया। चरक शपथ के चलते बीच में काफी बवाल हुआ था, ठीक है ना। जो डिक्लेरेशन ऑफ जेनेवा के हिसाब से जो आप कह लो शपथ होती है इन डॉक्टर्स की, वो नहीं करनी है। अब क्या करना है, चरक शपथ करनी है। चरक शपथ, अब ये आप कह सकते हो कि हमारे हिस्ट्री से रिलेटेड है, लेकिन इसको क्रिटिसाइज भी बहुत हद तक किया गया। थोड़ा कास्ट एंगल आ जाता था, थोड़ा जेंडर को मतलब फीमेल को थोड़ा नीचे दिखाने वाला एलिमेंट आ जाता था, तो चरक शपथ को यहाँ पे ड्रॉप कर दिया गया। तो ये एक अच्छी चीज़ है। ऑथर बोल रहा है कि इंडिया फाउंडर मेंबर है वर्ल्ड मेडिकल एसोसिएशन का, डिक्लेरेशन को बनाने में इंडिया ने अपना योगदान दिया है, तो ऐसे केसेस में प्रोफेशनल डेवलपमेंट और प्रोफेशनल ओथ को ही यहाँ पे अडॉप्ट करना सही है। प्लस जितने भी प्रैक्टिशनर्स ऑफ मेडिसिन हैं, जितनी भी मेडिसिन के फील्ड में नॉलेज इवॉल्व हो रही है, उसके बारे में इन डॉक्टर्स को जानना बहुत ज़रूरी है। किसी बीमारी के केस में पूरी दुनिया में क्या शोध हुई, क्या-क्या नई फाइंडिंग्स निकल के आ रही हैं, जब डॉक्टर इस चीज़ को जानेगा तब वो ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पे ट्रीटमेंट कर पाएगा। तो अब समझिए, एक डॉक्टर सिर्फ अपनी कॉलेज की एजुकेशन पे डिपेंड नहीं कर सकता, उसको अपने खुद से भी एजुकेशन सीखनी है, खुद से उसने जो पास्ट में सीखा है उसके ऊपर एवोल्यूशन करना है, दुनिया भर में जो भी मेडिकल एजुकेशन के फील्ड में डेवलपमेंट हो रही है उसको समझ के लेके आगे बढ़ना है। तो अब ऐसे केसेस में कंटिन्यूइंग मेडिकल एजुकेशन को प्रोफेशनल डेवलपमेंट बोला गया, अच्छी बात। अब इस प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए बहुत हाई क्वालिटी कंटेंट इंटरनेट पे अवेलेबल है, लेकिन ओवरऑल कमेटी ये बोल रही है और जो ड्राफ्ट है रेगुलेशन का वो ये बोल रहा है कि भाई जो कंटिन्यूइंग एजुकेशन करोगे आप, जो प्रोफेशनल डेवलपमेंट करोगे आप, वो किस हिसाब से करोगे ये डिसाइड करेगी एक कमेटी। तो ये जो नेशनल मेडिकल कमीशन है, इसने जो कमेटी बनाई है वो कमेटी डिसाइड करेगी कि आप अपना प्रोफेशनल डेवलपमेंट और कंटिन्यूइंग एजुकेशन किस हिसाब से करोगे। अब ये बात आ गई यूएस के रीसर्टिफिकेशन की। यूएस में भी रीसर्टिफिकेशन इंट्रोड्यूस किया गया था 2000 में। तो जो American board of medical specialities है, जिसको मेंटेनेंस ऑफ सर्टिफिकेशन बोलते हो, अगर वहां के किसी अमेरिका के डॉक्टर को फर्दर स्टडी अपनी कंटिन्यू करनी है तो उस फर्दर स्टडी के लिए कुछ स्पेसिफिक कोर्सेज हों जो सर्टिफाइड होते हैं, उन कोर्सेज में ही आप एनरोल कर सकते हो। उसको सर्टिफाई कौन करता है? American board for medical speciality करता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे भी जो कोर्सेज हैं, जो पढ़ाई का मटेरियल, उसको सर्टिफाई करेगा नेशनल मेडिकल कमीशन और वही पढ़ेंगे डॉक्टर्स। अब वही पढ़ेंगे तो उसी के लिए पैसा देना पड़ेगा, उसी के लिए पैसा देना पड़ेगा, सर्टिफिकेशन लेना पड़ेगा, मतलब वही आप कह लो कि मेडिकल पढ़ाई में पैसों वाला एंगल फिर से आ गया। एक तो आपने सात साल की पढ़ाई की, डॉक्टरी की, उसके बाद अगर आपको कोई फर्दर कोर्स करना है तो उसके लिए आप एक वही सर्टिफाइड कोर्स ही कर सकते हो जिसको नेशनल मेडिकल कमीशन ने अप्रूव किया है। मतलब आप खुद से इंडिविजुअल बेसिस पे दुनिया के किसी इंस्टीट्यूट का कोर्स ज्वाइन कर लो, नहीं, इंडिया का जो नेशनल मेडिकल काउंसिल की जो कमेटी जो कोर्स आपके लिए प्रिस्क्राइब करेगी आप वही कर सकते हो। तो इस कंटेक्स्ट में मेडिकल फील्ड में और पैसे कमाने वाला और अपॉर्चुनिज्म वाला जो आप कह लो एलिमेंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। प्लस बहुत सारी फार्मास्यूटिकल कंपनीज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एजुकेशनल एक्टिविटीज को ऑर्गेनाइज करवाती हैं। अब इन एजुकेशनल एक्टिविटीज में आप पार्टिसिपेट ना कर पाओ, इस बात को लेके आपकी जो नॉलेज डिसेमिनेशन है वो बहुत हद तक रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। अभी क्या किया गया, जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एजुकेशनल एक्टिविटीज स्पॉन्सर करवाती हैं जिसमें doctors free of cost participate कर सकते थे, इन एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करना प्रोहिबिट कर दिया गया है doctors के लिए। अब ये बात सही है कि जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज एजुकेशनल एक्टिविटीज करवाती हैं उसमें वो कहीं ना कहीं अपने प्रोजेक्ट और अपनी टेक्नोलॉजी को प्रमोट करती हैं, but at the same point of time कुछ नॉलेज भी मिलती है इन doctors को। उस नॉलेज से आप वंचित कर दोगे इन बडिंग doctors को, तो नॉलेज से किसी डॉक्टर को रोक देना यह भी सही नहीं है। प्लस सोशल मीडिया पे आप किसी पेशेंट की स्कैन इमेजेस को नहीं भेजोगे, तो कुल मिला के बहुत से आप कह लो रेगुलेशंस हैं जो कि इस ड्राफ्ट में को वो क्या नाम, क्या नाम क्रिटिसाइज किए गए। जैसे कि फॉर एग्जांपल फर्स्ट पार्ट में जो रेगुलेशंस दिए गए उनको टिपिकल ब्यूरोक्रेटिक रेगुलेशन बोला गया है। ओके, जो कॉम्प्रिहेंसिव प्रोफेशनल डेवलपमेंट के ऊपर जो गाइडलाइंस हैं उनको भी ऑथर यहाँ पर क्रिटिसाइज कर रहा है। टेलीमेडिसिन के ऊपर जो गाइडलाइंस हैं उनको एक ब्रीफिंग पेपर की तरह ऑथर यहाँ पे बता रहा है। तो कुल मिला के बहुत से जो फैक्ट्स हैं इस पर्टिकुलर ड्राफ्ट रेगुलेशन की जो कि नेशनल मेडिकल कमीशन के द्वारा रिलीज किया गया, इसको डॉक्टर जॉर्ज थॉमस ने क्रिटिसाइज किया है और बोला है कि इनको रीओरिएंट करने की जरूरत है, इनके ऊपर फिर से एक्सटेंसिव रीवर्किंग करने की जरूरत है। सबको खराब नहीं बोला है, बट कुछ स्पेसिफिक को खराब बोला है, जिनको खराब बोला है वो मैंने आपको यहाँ इस आर्टिकल में बताया। अब पिनराई विजयन साहब के लिए केरला में थोड़ी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। क्या हुआ है भाई, जो हाई लेवल पॉलिटिकल स्कैंडल हुआ था, जो गोल्ड स्मगलिंग केस हुआ था कि जो यूएई का कंसुलेट का कंसाइनमेंट आ रहा था, इसके अंदर कॉन्ट्राबैंड छुपा हुआ था, तो इस बात को लेकर स्वप्ना सुरेश का नाम आया था। हाँ, पहले तो स्वप्ना सुरेश बहुत क्लोज थी पिनराई विजयन साहब की। जब स्वप्ना सुरेश के ऊपर हमारे इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज की पकड़ बैठी तो उन्होंने सब कुछ उगल दिया। इन्होंने बोला कि भाई पिनराई विजयन साहब ने ही यूएई कंसुलेट की मदद ली थी ताकि यूएई कंसुलेट के सामान में कॉन्ट्राबैंड को छुपा के इंडिया के अंदर लाया जा सके कस्टम स्क्रूटनी से हटा के। अब ये बहुत बड़ा इल्जाम है।
आप एक स्टेट के सर्विंग चीफ मिनिस्टर के ऊपर इल्जाम लगा रहे हो कि वो स्टेट का सर्विंग चीफ मिनिस्टर इंडिया की कस्टम अथॉरिटी से चीजें बचा के स्मगलिंग करवा रहा है, किसके थ्रू? एक दूसरी कंट्री के कंसुलेट के थ्रू। तो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। जब स्वप्न सुरेश ने इल्जाम लगाया, उसके बाद स्वप्न सुरेश बोल रही हैं कि ओवरऑल मिस्टर पिनराई विजयन ने प्लेन क्लोथ ऑफिसर्स के थ्रू उनके घर पे रेड पड़वाई है, एक एलेज्ड मिडलमैन को यहाँ पे भेजा गया है स्वप्न सुरेश को धमकाने के लिए कि अपना स्टेटमेंट वापस ले लो, एक इंटरमीडियरी यहाँ पे भेजा गया है। इस इंटरमीडियरी के रिस्पेक्ट में पिनराई विजयन साहब ने बोल दिया भाई मैंने कोई इंटरमीडियरी नहीं भेजा। सीपीआई के स्टेट सेक्रेटरी ने बोला भाई हमने कुछ भी यहाँ पे नहीं भेजा। इनफैक्ट ये जो स्वप्न सुरेश है, इन्होंने ये तक इल्ज़ाम लगा दिया है कि मिस्टर विजयन और उनके साथ के लोगों का जो इलीगल पैसा है वो किसी रिलीजियस ग्रुप के यूएस अकाउंट में पड़ा हुआ है, यूनाइटेड स्टेट्स के अकाउंट में। तो बड़े मेजर करप्शन के इल्ज़ाम यहाँ पे पिनराई विजयन और उनकी सरकार के ऊपर लगाए गए। इसके बाद से आप देखो तो बीजेपी और कांग्रेस के वर्कर्स केरला की सड़कों पर उतरवाए हैं, पिनराई विजयन के रेजिग्नेशन की डिमांड कर रहे हैं, ठीक है ना, पुलिस बैरिकेड से लड़ाई कर रहे हैं। ओवरऑल काफी हद तक पिनराई विजयन साहब की सरकार को यहाँ पे ह्यूमिलिएट करना पड़ रहा है इस पर्टिकुलर रेवलेशन के थ्रू जो मिस्टर मिस स्वप्न सुरेश ने सामने किया, ठीक है। फिर यहाँ पे इल्जाम लगाया जा रहा है पिनराई विजयन साहब के ऊपर कि ये विसल ब्लोअर्स को दबाने की कोशिश करते हैं, जो डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स की बात मिस्टर विजयन बोलते हैं, LDF करती है, ये सब झूठे हैं। ओवरऑल इस प्रकार की पॉलिटिक्स यहाँ पे शुरू हो चुकी है। सीपीआईएम और पिनराई विजयन साहब के ऊपर इल्ज़ाम है, इल्ज़ाम लगाया स्वप्न सुरेश ने। स्वप्न सुरेश जब खुद फंसी तो उन्होंने सब कुछ यहाँ पे उबल दिया। अभी रिसेंटली चीफ मिनिस्टर साहब किसी पर्टिकुलर रैली में गए थे, उस रैली में अपोजिशन के मेंबर्स ब्लैक मास्क पहन के आ गए, ब्लैक कपड़े पहन के आ गए। तो इस बात को लेके ब्लैक कपड़ों को यहाँ पे बैन कर दिया गया। बाद में खुद LDF की सरकार ने बोला नहीं भाई हमने ऐसा कोई बैन नहीं लगाया है। एक्चुअली में ब्लैक को कलर ऑफ रेजिस्टेंस माना जाता है। जैसे कि कराची सेशन में जब गांधी जी पहुंचे थे तब उनको ब्लैक फ्लैग्स दिखाए गए थे भगत सिंह की फांसी के ऊपर। तो ब्लैक को as a colour of protest दिखाया जाता है। तो ऐसा बोला गया कि एक रैली में चीफ मिनिस्टर साहब पहुंचे थे, वहां पे ब्लैक कपड़ों को बैन किया गया। बाद में खुद चीफ मिनिस्टर साहब ने बोला कि नहीं भाई हमने ऐसा कुछ भी यहाँ पे बैन नहीं किया है। तो नो डाउट आप कह सकते हो कि केरला में चीज़ें काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो रही हैं। हालांकि अभी के लिए सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट के अगेंस्ट जो अपोजिशन चल रहा था वो थोड़ा बैकग्राउंड में चला गया है। ये जो करप्शन एलिगेशंस हैं ये थोड़े डोमिनेंट हो रहे हैं। अब ये करप्शन एलिगेशंस पहले भी लग चुके थे, लेकिन तब भी पिनराई विजयन की सरकार 2021 का असेंबली इलेक्शंस जीत के आई है। लेकिन कहीं ना कहीं ये पर्टिकुलर एलिगेशंस पिनराई विजयन साहब की सरकार को ह्यूमिलिएट तो कर ही रहे हैं। अपोजिशन को एक मुद्दा मिल गया यहाँ पे सरकार को क्रिटिसाइज करने का, ठीक है भाई। फिर अगले आर्टिकल पे आ जाते हैं, इन्फ्लेशन एंड गवर्नमेंट इंटरवेंशन। देखिए इन्फ्लेशन की बात की जाए तो थोड़ा बहुत इन्फ्लेशन कम हुआ है। मई में जो इन्फ्लेशन है, कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन पूरे देश का, वो 7.04% है।
अप्रैल में 7.79% था तो 75 बेसिस पॉइंट यहाँ पे कम हो गया। अब किस हद तक आरबीआई का जो 45 बेसिस पॉइंट रेट इंक्रीज था वो यहाँ पे इफेक्ट डाला, ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन ये जो पेट्रोल और डीजल के दाम कम किए गए थे आठ रुपये प्रति लीटर और छः रुपये प्रति लीटर, इसने कहीं ना कहीं इंपैक्ट जरूर दिखाया है। नो डाउट ये जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन कैटेगरी होती है, इसमें जो इन्फ्लेशन है वो 1.37 बेसिस पॉइंट कम हुआ है, लगभग 9.54% पहुंच गया वो मई में, ठीक है। और ये जो पर्टिकुलर कैटेगरी है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन कैटेगरी, इसका 8.59% का वेटेज है पूरे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में। आप कह लो सीरियल्स और हाउसिंग के वेटेज के नीचे है इस ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन कैटेगरी का वेटेज, और प्लस ये ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन दूसरे सेक्टर्स पे भी इंपैक्ट डालता है, तो कहीं ना कहीं पेट्रोल डीजल के दाम करने कम करने से इन्फ्लेशन कम हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लॉन्ग टर्म में आप एकदम आराम से बैठ जाओ। देखिए एक पॉइंट यहाँ पे रिक्रूट रिपीटेड है, अगर आप देखो तो इंटरनेशनल क्रूड ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं। अप्रैल के रिस्पेक्ट में मई में इंटरनेशनल क्रूड ऑयल प्राइसेस बढ़ चुके हैं, तो इंडिया के अंदर जो क्रूड ऑयल बाहर से इंपोर्ट होकर आ रहा है वो महंगा है, एक चीज। दूसरी चीज, हमारी जो करेंसी है इट इज अंडर प्रेशर. जो करेंसी है इंडिया की वो यूएस के अगेंस्ट लगातार डीवैल्यू हो रही है। तो ये जो दो चीजों का कंटिन्यूअस इंपैक्ट है, एक करेंसी डिवैल्यूएशन, दूसरा इंटरनेशनल क्रूड ऑयल का बढ़ना, इसका इंपैक्ट ये है कि आने वाले महीने में, खासकर इस महीने जून में, इन्फ्लेशन और बढ़ सकता है, पर बढ़ने की यहाँ पे दो वजह होंगी। ओके, प्लस यहाँ पे फूड प्राइस ग्रेन्स में भी एक्सेलरेशन देखने को मिला है। जो कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स है अर्बन इलाकों का, वो भैया पिछले महीने 8.2% था, इस महीने 11 बेसिस पॉइंट पहुंच चुका है, इस महीने मतलब मई में, और अप्रैल में 8.2% था। तो अभी भी इन्फ्लेशन को लेके हम शांत नहीं बैठ सकते, अभी भी इन्फ्लेशन को लेके हम रिजॉल्व नहीं हो सकते। अगर आप मीट की बात करो और वेजिटेबल्स की बात करो तो वेजिटेबल्स में इन्फ्लेशन 18.3% बढ़ा है और मीट और फिश में 8.23% बढ़ा है। तो जो लो इनकम हाउस होल्ड्स हैं इसके ऊपर इनका इंपैक्ट आएगा ही आएगा। तो ओवरऑल इंटरनेशनली इन्फ्लेशन अभी भी बहुत इफेक्ट डाल रहा है। जो एडिबल ऑयल्स हैं, जो कुकिंग मीडियम है, ऑयल में आप सब्जी वगैरह कुक करते हो, इसका इन्फ्लेशन भी 13.3% पे चल रहा है। यूक्रेन और रशिया वॉर के चलते यूक्रेन से बहुत सारा सनफ्लावर ऑयल आता था, वो आया नहीं है। तो एडिबल ऑयल की बात कर लो, वेजिटेबल्स की बात कर लो, फूड की बात कर लो, इंटरनेशनल आप कह लो ये जो करेंसी डिवैल्यूएशन की बात कर लो, इंटरनेशनल क्रूड ऑयल प्राइसेस के बढ़ने की बात कर लो, इन सब चीज़ों के चलते आगे आने वाले समय में इन्फ्लेशन का जो इम्पैक्ट है वो बढ़ सकता है। और हम कहीं से भी ये नहीं बोल सकते कि हाँ भाई 7.79% से 7.0% इन्फ्लेशन हो गया तो ये और कम हो जाएगा, ये अगले महीने में बढ़ भी सकता है। तो इसको रोकने के लिए प्रोएक्टिवली सरकार को यहाँ पे स्टेप्स लेने होंगे। लेट्स सी सरकार क्या स्टेप्स लेती है। और आज का आखिरी article on Russia Ukraine conflict, the battle of Severodonetsk.
सेवेरोडोनेट्स्क डॉनबास का ईस्टर्न मोस्ट इलाका है जहां पे यूक्रेन का कब्जा था। अब यूक्रेन का कब्जा इस इलाके से हटता नजर आ रहा है। डॉनबास और डोनेट्स ये दोनों ही ईस्टर्न यूक्रेन के इलाके हैं जहां पे रशियन एथनिसिटी की आबादी रहती है और ये आबादी चाहती थी कि ये रशिया से मिल जाए, और रशिया यहाँ पे फुल फ्लेज्ड बेसिस पे जंग चला रहा है। ऑलमोस्ट इस इंडस्ट्रियल सिटी पे 80% कंट्रोल हो चुका है रशिया का, किसके ऊपर? सेवेरोडोनेट्स्क के ऊपर। जो भी थोड़े बहुत यूक्रेनियन ट्रूप्स हैं, ना उनके पास हथियार बचे हैं, ना उनके पास खाना पीना बचा हुआ है। अगर सेवेरोडोनेट्स्क और लिसिचांस्क के ऊपर रशिया का कब्जा हो जाता है तो पूरा का पूरा लुहांस्क ओब्लास्ट किसके पास चला जाएगा? रशिया के पास चला जाएगा। ओके, तो ये आप कह सकते हो कि यूक्रेन के लिए एक अच्छी खबर नहीं थी। देखिए, नो डाउट यूक्रेनियन सोल्जर्स के वैलर की तारीफ की गई है। कीव कैपिटल के आसपास और नॉर्थ ईस्ट इलाके में कहीं ना कहीं रशियन फोर्सेस को पीछे ढकेला है यूक्रेन ने, लेकिन ये जो ईस्टर्न यूक्रेन का इलाका, सदर्न यूक्रेन का इलाका, यहाँ पे यूक्रेनियन सोल्जर्स को हैवी लॉसेज हुए हैं। यूक्रेन की तरफ से अनाउंसमेंट आ रहा है कि प्रतिदिन 200 यूक्रेनियन सोल्जर्स की जान जा रही है, इनके पास शेल्स और एम्यूनिशंस बचे नहीं है, जबकि रशिया अपनी एम्यूनिशन मशीनरी को, अपने आर्टिलरी को पूरी तरीके से यूक्रेनियन सोल्जर्स के ऊपर डिप्लॉय कर रहा है। ठीक है, ये जो वेस्टर्न स्ट्रैटेजी थी ये कहीं ना कहीं थोड़ी सक्सेसफुल भी हुई, फेल हुई। वेस्टर्न स्ट्रैटेजी क्या थी कि भाई यूक्रेन को मनी और वेपन्स भेजो और मॉस्को के ऊपर नेल बाइटिंग सैंक्शंस लगा दो, बट इन सैंक्शंस का कोई फर्क पड़ा नहीं है। रशिया अपनी वॉर मशीनरी को चालू रख रहा है। मारियोपोल, बर्दियांस्क, खैरसोन और बहुत हद तक सेवेरोडोनेट्स्क भी इस समय पर रशिया के कंट्रोल के अंदर चला गया। नो डाउट सैंक्शंस रशिया के ऊपर तगड़े लगे हैं, साढ़े आठ परसेंट से रशियन इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करेगी, लेकिन जो इलाके यूक्रेन के रशिया ने कब्जा लिए हैं, लॉन्ग टर्म में ये इलाके रशिया की इकोनॉमी को बहुत फायदा देने वाले हैं, क्योंकि मिनरल रिच इलाके हैं, बहुत हद तक यूक्रेन की इंडस्ट्रीज इन इलाकों में कंसंट्रेटेड थी। ये इलाके अब चले जाएंगे किसके पास? रशिया के पास। तो लॉन्ग टर्म में रशिया की इकोनॉमी इन इलाकों से बेनिफिट ही करेगी। इस अप्रोच के साथ रशिया इन इलाकों पे जंग जारी रख रहा है, चाहे कितने भी सैंक्शंस लगा दो। रशिया ने एक फुल फ्लेज्ड मैक्सिमिस्ट पोजीशन ली है, यूएस ने भी ली है, लेकिन अगर आप देखो तो फ्रांस, जर्मनी, टर्की ये कहीं एक मिडिल लाइन पोजीशन ले रहे हैं। इंग्लैंड ने भी मैक्सिमिस्ट पोजीशन ली, बिल्कुल ही एंटी रशिया पोजीशन ली है। तो अब ये जो जंग है ये कहीं पे रुक नहीं रही है, एक ग्रेव सिक्योरिटी इकोनॉमिक क्राइसिस है। मोस्ट प्रॉब्ली रशिया के कुछ प्लान्स होंगे कि हाँ भाई इतना इलाका हम कब्जा लेंगे तो ओवरऑल हम अपने इस जंग को बंद कर देंगे। वो प्लान क्या है, जंग कब बंद होगी, इसके बारे में कोई भी क्लियर कट आइडिया किसी को भी इस समय पे नहीं है। बहरहाल यूक्रेन, ईस्टर्न यूक्रेन में और सदर्न यूक्रेन में एक बड़ा इलाका खो रहा है, ऐसा यहाँ देखने को मिल रहा है। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों चीज़ों का नीचे दिया हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से लेक्चर को शेयर करें, हो सके तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा के ज्वाइन बटन दबा के have a great difference, good bye. ध्यान रखिए अपना, पढ़ते लिखते रहिए।